हेलो एप्रिमान वेल्कम बेट टू माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपके लिए ले आई हूं बहुती दिल्चप स्टोरी जिनके बार में जानती हूं तो आप सभी है लेकिन आज मैं आपको बताऊंगे शारुक खान की लव स्टोरी के बार में जो हैं हमारे साल की थी तोनों पहली बार एक पार्टी में मिले थे वॉलिवुट की किंग खान सारुक खान के एक्टिंग का हर कोई कायल है उनकी फिल्में भारत में इनीबल की विदेशों में धमाल मचाती हैं सारुक खान की रोमेंटिक फिल्मों का हर कोई दिवान है फैंस उनकी नई फिल्मों का वेसपरी से इंतजार करते हैं वहाई किंग खान के रियल लाइफ की भी कहानी दिल्चस्प है शारुक को पहली बार प्यार गौरी से तब हुआ जब गौरी उसमें 14 साल की थी दोनों पहली बार एक पार्टी में मिले थे और शारुक खान को पहली नजरी गौरी से प्यार हो गया था बार 1984 की है जब दिल्ली के पंचसील कलब में चल रही एक पार्टी में 18 साल की सारुक की नजर 14 साल की गौरी पर पड़ी थी शारुक उस समय उन्हें बस देखते ही रह गए थे उस पार्टी में सारुक खान ने गौरी को किसी और लड़की के साथ डांस करते देखा था लेकिन उस रोज सरमीले शारुक गौरी से बात करने की हमत नहीं जुटा पाये थे इसके बाद तो जिस पार्टी में भी गौरी के पहुँचने की उमीद होती है सारुक भी उस पार्टी में पहुँच जा दे थे 25 अक्टूबर 1984 को तीसरी मुलाकात में सारुक ने गौरी के घर का फॉन नमबर हासिल कर लिया था कहा तो ये भी जाता है कि शारुक गौरी को लेकर बहुत ही पजिसिफ थे इतने पजिसिफ कि वे अगर अगर अपने बाल तक खोल कर रखे तो सारुक उन से लड़ने लगते थे सारुक की इस यादस से परिशान होकर गौरी ने दिल्ली में चोड़कर बिना बताएं मुंबई आ गई थी शारुक गौरी को मुनाने मुंबई तक जा पहुंचे उन्हें पता नहीं तक गौरी मुंबई में कहा रह रही तब भी उन्हें कही दिनों तक मुंबई की गलियों में ढूंगते रहे लेकिन कहते हैं ना किसमत को मंजूर होता है वही होता है आपको जानकर हैरानी होगी कि सारुक खान और गौरी के साथ घर बसाने की रहा आसान नहीं थी कहा तो ये भी जाता है उन्हें काफी वधाओं का सामना करना पड़ रहा था शारुक और गौरी तो अपने प्यार की साथी में बदलने के लिए पूरी तरी से तैयार थे लेकिन दोनों के घर वाले को कड़ी आपती थी शारुक ने गौरी के परिवार वालों को मनाने की बहुत कोशिश किया आखिरकार उनों नहीं गौरी के परिवार वालों को मना लिए और दोनों ने